हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। आज के इस वीडियो में आपको हमारे 9th वर्ल्ड चैंपियन Tigran Petrosian के एक लाजवाब Queen Sacrifice वाली गेम दिखाऊंगा। ये गेम उन्होंने 1961 में Ludek Pachman के सामने खेली थी, जहां पे Tigran Petrosian के White पीसेस थे और उन्होंने गेम की शुरुआत नाइट एफ थ्री यानी रेटी ओपनिंग से की। और आप देख रहे हो दोस्तों, यहाँ पे मैंने जो है वो थोड़ा कुछ चेंज किया है कि चेस डॉट कॉम पर जो एनिमेशन है उसमें चेंज किया है। तो अगर आपको ये पसंद आता है तो आप मुझे बोल देना, नहीं पसंद आता है तो नेक्स्ट वीडियो से हम जो है हटा देंगे। यहाँ पे ब्लैक ने जो है वो सी फाइव खेला and now G three, knight to C six, bishop to G two, G six, castling short and now bishop to G seven, D three and now E six, E four and now knight G two E seven. So दोस्तों यहाँ पे क्या होता है, अगर जो है हम knight G two E seven की जगह पे ई फोर के बाद नाइट जो है वो एफ सिक्स पे जाते हैं, सो माइट भी क्या हो सकता है कि ये नाइट जो है वो एफ सिक्स पे जा सकती है एंड then आपका बिशप जो है वो जी फाइव पे जा सकता है और ब्लैक को जो है डी फाइव अचीव करने में थोड़ी दिक्कत आ सकती है। दूसरी ओर नाइट ऑन एफ सिक्स की वजह से क्या होगा कि आपका बिशप ऑन जी सेवन जो है वो भी टेम्पररी बन रहेगा। सो यहाँ पे ई फोर के बाद knight G two E seven जो है वो डेफिनेटली जस्टिफाई होता है और इस पोजीशन में White की बेस्ट मूव है यहाँ पे सी थ्री, या फिर ये बोल सकते हो कि मोस्ट पॉपुलर मूव जो है वो सी थ्री है। सी थ्री का प्लान ये होता है कि आप जो है डी फोर प्रिपेयर करते हो, राइट, एंड then जो है वो सिंपली उधर ई फाइव के लिए भी जा सकते हो और कुछ स्पेस जो है गेन करते हो और अच्छा सेंटर गेन करते हो। बट Tigran Petrosian ने नाइट जी टू ई सेवन के बाद rook to just E one खेला and now just castling short E five. So E five का पर्पज़ ये है दोस्तों कि अगर डी फाइव भी होता है then हम जो है वहाँ पे एन पासन कैप्चर करेंगे, सो ब्लैक को जो है कोई अच्छा सेंटर बिल्डअप करने नहीं देंगे। इस पोजीशन में डी सिक्स खेला गया and now just E captures on D six, queen captures on D six and now knight to just D two, queen to C seven and now knight to just B three. So C five पे जो है हमने अटैक किया है and now knight to D four, so C five को सेव किया और साथ साथ नाइट को सेंट्रलाइज किया and now bishop to F four and इस पोजीशन में जो है वो क्वीन टू बी सिक्स खेला, सो क्वीन को सेव किया and now knight to just E five. और यहाँ पे दोस्तों ब्लैक को जो है कोई ज़रूरत नहीं थी कि वो जो है वो अपनी सेंट्रलाइज नाइट जो है यहाँ पे एक्सचेंज करे, बट उसने जो है इस पोजीशन में knight captures on B three खेला and now knight to C four. ये काफ़ी अच्छी मूव है कि आप जो है बोर्ड पे नाइट को रख रहे हो और उससे क्या हो रहा है दोस्तों कि आगे चल के जो है डी सिक्स स्क्वायर पे आपको अपना पीस एस्टेब्लिश करने का चांस मिलता है। बट अगर आप जो है नाइट कैप्चर बी थ्री के बाद सीधा ही जो है कैप्चर करते हो then क्या होगा कि माइट बी ब्लैक जो है यहाँ पे बिशप कैप्चर ई फाइव के लिए जा सकता है and then bishop capture E five and of course अब जो है आपका ये बिशप जो है वो भी आराम से यहाँ पे निकल पाएगा। दूसरी चीज़ ये है कि ओके डी सिक्स स्क्वायर पे जो है आपका कोई इतना कंट्रोल नहीं है, right. So okay knight to C four and now just queen to B five, queen पे अटैक था इसलिए, and now a captures on B five. और इस पोजीशन में दोस्तों अगर ब्लैक जो है अपना बिशप निकालने की ट्राई करता है then video को पॉज कीजिए और सोचिए कि यहाँ पे White किस तरह से विन हो सकता है।
रेडी? Then दोस्तों हम खेल सकते हैं एक्चुअल में rook to F five and I guess ये जो है वो क्वीन ट्रैप कर रहा है, क्योंकि अगर आप जो है क्वीन टू बी फोर के लिए जाते हो then उधर जो है हम सिंपली बिशप टू डी टू के लिए जाएंगे और क्वीन जो है वो ट्रैप हो जाएगी, राइट। और कोई दूसरा यहाँ पे चांस जो है वो नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि सारे के सारे स्क्वायर जो है वो कवर है। फॉर एग्जांपल ए सिक्स रुक से कवर है, बी सिक्स नाइट से कवर है, सी सिक्स जो है वो बिशप से कवर है, और बी फोर के बाद जो है अगर मैं बिशप डी टू खेलता हूँ ओके आपके आपके पास जो है कोई चॉइस नहीं है। वहाँ पे सी थ्री जो है वो माइट भी इतना अच्छा नहीं होगा, क्योंकि उसमें जो है bishop captures on C three, pawn capture C three and queen capture C three करके जो है वो अपनी क्वीन सेव कर सकता है। सो बेटर है just bishop to D two. So okay anyways game में चलते हैं जहाँ पे ए कैप्चर्स ऑन बी थ्री के बाद एक्चुअली ब्लैक ने जो है यहाँ पे ए फाइव खेला, जबकि उधर उसके लिए बेस्ट मूव हो सकती थी दोस्तों knight to D five. So knight D five में अब क्या हो रहा है कि अब अगर आप जो है ओके रुक एफ फाइव जाते हो तो फिलहाल के लिए बिशप डी सेवन नहीं है, सो आपकी क्वीन जो है वो सिंपली स्ट्रेट अवे ई एट तक जा सकती है, सो कोई प्रॉब्लम नहीं है। But anyways A captures B three and now A five Ludek Pachman ने खेला and now just bishop to D six और यहाँ पे हमने जो है नाइट को पिन किया है। सो इस पोजीशन में बिशप टू एफ सिक्स खेला गया and now just queen to F three and now king to G seven, इस बिशप को सपोर्ट दिया। और दोस्तों यहाँ पे वाइट के पास जो है एक काफ़ी पावरफुल मूव है जो कि Petrosian ने नहीं खेली, बट मैं वो मूव जो है आपको यहाँ पे बताना नहीं चाहता। अगर वो मूव जो है मैं आपको अभी बता दूंगा तो गेम का मज़ा जो है वो किड़किड़ा हो जाएगा, राइट। सो हम देखेंगे आगे चल के भी जो है एक्चुअली Petrosian ने वो मूव खेली है। यहाँ पे Petrosian ने खेला just rook to E four, rook को लिफ्ट किया और रुक लिफ्टिंग जो है वो अटैक के लिए काफ़ी अच्छा होता है, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है देखिए आपको अगर अटैक करना है रुक से तो ओपन फाइल चाहिए होती है, राइट। बट जब ओपन फाइल नहीं होती है तब क्या कर सकते हो आप, रुक को लिफ्ट करके जो है आर्टिफिशियली जो है फाइल को ओपन कर सकते हो। मतलब आपका रुक ई फोर पे चला गया, अब उधर से जो है वो किसी और फाइल पे ट्रांसफ़र हो सकता है। एंड now इस पोजीशन में जो है वो रुक टू डी एट खेला गया, जबकि रुक टू ई फोर के बाद बेस्ट मूव ये थी कि आप नाइट डी फाइव खेलते और जो है अपना एक्शन सेक दे देते, और उसके बाद भी दोस्तों वाइट की पोजीशन जो है वो विनिंग है। But rook to D eight के बाद अब वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि यहाँ पे Petrosian ने क्या खेला होगा। रेडी दोस्तों, यहाँ पे Petrosian ने जो है अपनी Queen Sacrifice दे दी। और दोस्तों आपको शायद पता नहीं कि अगर Petrosian कोई सेक्रीफाइस देता है इवन भी पॉन का, तो आप मान लीजिए कि उधर जो है गेम ख़त्म ही है, राइट। ऐसा बोटविनिक ने शायद ये कहा है कि अगर जो है मैं सेक्रीफाइस देता हूँ तो आप थोड़ा सोचिए, राइट, एंड then उसको लीजिए। अगर मिखिल ताल सेक्रीफाइस देता है तो माइट भी आप जस्ट जो है वहाँ पे ले सकते हो, उनका सेक्रीफाइस एक्सेप्ट कर सकते हो। बट अगर Petrosian सेक्रीफाइस देता है then आपको जो है रेजिग्नेशन कर ही देना चाहिए। उधर आपके पास नॉर्मली कोई ऑप्शन नहीं होता, क्योंकि वो सेक्रीफाइस तभी देता है जब उनको जो है पक्का पता होता है कि उधर जो है विन पक्की है। सो यहाँ पे क्वीन का लाजवाब sacrifice and now king captures F six, bishop to E five check and now just king to G five. और दोस्तों वहाँ पे जो है किंग एफ फाइव भी पॉसिबल है, बट किंग एफ फाइव में क्या होगा, simply rook to F four check, king G five and now bishop to F six check, king H five जाओ, किंग एच सिक्स जाओ, दोनों में जो है simply rook to H four checkmate हो जाएगी।
Right. So bishop to E five के बाद गेम में जो है वो किंग टू जी फाइव खेला गया and now bishop to G seven. और बॉबी फिशर की जो है एक कमेंट है इस मूव पे, this is a real problem move. इसी मूव की वजह से जो है यहाँ पे बाय फोर्स वाइट जो है वो विन हो रहा है। आ, इस पोजीशन में जो है एक्चुअल में रेजिग्नेशन पड़ गया, बट क्या हो सकता है यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन क्या है ब्लैक के पास से। ब्लैक जो है किंग एफ फाइव खेलता है, बट देन आप जो है रुक टू ई फाइव चेक दे सकते हो, after king G four simply F three जो है वो चेकमेट हो जाएगी। So bishop to G seven के बाद और क्या मूव पॉसिबल हो सकती है। से आप जो है यहाँ पे कुछ नहीं करते हो, देन हमारी थ्रेट क्या है दोस्तों, सिंपली जो है pawn to H four check, right. उसके बाद आप जो है किंग एच फाइव जाओगे, देन बिशप टू जो है वो F three check and mate, और से एच फोर के बाद आप किंग एफ फाइव जाओगे, देन नाइट ई थ्री जो है वो चेकमेट हो जाएगी। सो फॉर एग्जांपल आप जो है rook to D four try करते हो, देन क्या होगा दोस्तों यहाँ पे सिंपली एच फोर चेक, और अब दो ऑप्शन है, अगर किंग एफ फाइव देन जो है knight to E three checkmate and H four के बाद से जो है आप किंग एच फाइव के लिए जाते हो, but then bishop to F three जो है चेकमेट हो जाएगी। सो दोस्तों कैसी लगी आपको ये गेम, और साथ साथ मुझे ये भी बताइए कि अगर आपको ये एनिमेशन पसंद आया कि नहीं, क्योंकि अगर आपको एनिमेशन ये पसंद आते हैं तभी जो है हम इसको कंटिन्यू करेंगे, अदरवाइज हम जो है अपने पुराने वाले बोर्ड पे चले जाएंगे। सो आई होप मेरा वीडियो जो है आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।